अस्सलाम आलेकुम नाजरीन हमारे चैनल फूट जंग्शन में आपका स्वागत है अगर आपको हमारी रेसिपीस पसंद आएं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सारी नूटिफिकेशन्स आपको मिल पाएं उसके लिए बेल आइकन को दबाना न भूलें आज हम बनाएंगे आलू की चाट इससे बनाने के लिए मैंने लिए हैं चार बड़े आलू इस तरह से टुक्रों में कटे हुए इन्हें मैंने पानी में भूगोकर रखा हुआ है नमक स्वाद अनुसार, देर टीस्पून चाट मसाला, आदा टीस्पून बुना हुआ जीरा, एक चौथाई टीस्पून लालमिश पॉडर, एक चौथाई टीस्पून आमचूर पॉडर यानि खटाई दो टीस्पून हरी चटनी, इसकी रेसिपी कर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, दो टेबिल इस्पून दही वाली चटनी, इसे मैंने हरी चटनी और दही मिलाकर तयार किया है, और टेबिल इस्पून नीबू का रस, और उपर से गानिश के लिए ग्रेट की हुई मूली, सबसे पहले आलूओं को एक बड़े बर्तन में करेंगे, अब इसे अच्छे से उबाल आने तक पकाएंगे, तेज गैस पर, यह देखिए उबाल आ गया है, अब इसे एक बार चलाएंगे, और इसे 2-3 मिनट और पकाएंगे, उसके बाद गैस बन क कर देंगे, अब इसका पानी निकाल देंगे, यह देखिए अब हम इने फिराई करेंगे, उसके लिए मैंने यहां कड़ाई में तेल गरम कर लिया है, अब आलूओं को इसमें डालेंगे, अब इनको गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से प्राई करेंगे, अब इनको एक प्लेट में निकाल देंगे, अब इनको एक प्लेट में निकाल देंगे, इसी तरह से बागी आलूओं को भी फ्राई कर लिए, यह देखिए अब इनने एक गहरे बरतन में करेंगे, अब इसमें डालेंगे नमक, चाट मसाला, भुनावा जीरा, लाल मेर्च और खटाई, हरी चटनी, दई वाली चटनी, और थोड़ा सा नीबू का रस, अब इन सबको अच्छे से मिलाएंगे, अब इसे दौनों में निकाल देंगे, गर्मा गर्म आलू की चाट तयार है, इसे मूली डाल कर सर्फ करें, अगर आपको इसकी रेसिपी पसंद आये तो इसे लाइक और शेयर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, अल्ला हाफिज, अभैंगे, ट्रया है।